नमस्कार स्वागत है आपका बात खेल की में और आप देख रहे हैं नियूस्वेंट की मैं हूँ आपके साथ अलका बात खेल की जहां हम बात करेंगे खेल जगत से जुड़ी तमाम जोटी बली ख़बरों के बारे आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अखिर भारत और पाकिस्तान के मैच के बाद ऐसा क्या हुआ कि भारती क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज विरेज सहवाग ने आपत्ती जताई है असल में 24 अक्टूबर को भारत और पाकिस्तान में पाकिस्तान के 10 विकिटों से जीत के बाद दिल्ली के कई लागों भी पटा की गूश्ते में नजर आए इसके बाद भारती क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज विरेज सहवाग में आपत्ती जतादे हुए कहा कि जब भारत में पटाके बैन हैं तो पटाके आखिर कहां से आ रहे हैं और अगर यह पटाके जीत के जश्न की खुशी में मताया जा रहे हैं तो फिर दिपावली में इस पे हर्स क्यूं है इसके साथ ही साथ कौतम कंभीर ने भी इस घंटा को शर्मनार बताया है उन्होंने कहा है कि जिनोंने भी यह पटाके जलाया है भारते नहीं हो सकते इस पर आपकी क्यारा है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बागी की तमाब खुदों के लिए देखते रहे हैं निवस्टेंटी लिए नमस्कात।